दोस्तों आज इस वीडियो में हम Paytm HDFC bank select credit card के बारे में कंप्लीट बात करेंगे। जी हां दोस्तों, इसी वीडियो में मैं आपको लाइव अप्लाई करना भी सिखाऊंगा। वीडियो को आप कंप्लीट देखते रहिएगा। उससे हम पहले बात करेंगे कि अगर आप इस कार्ड को लेते हैं तो कार्ड के अंदर दोस्तों आपको कौन-कौन से बेनिफिट मिलते हैं, कौन-कौन सा फीचर्स देखने को मिलता है, क्या चार्जेस रहने वाला है अगर आप इस कार्ड का यूज करते हैं, तो कंप्लीट हम वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दीजिएगा और चैनल पे आप नए होंगे तो मेक श्योर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी तरह के इंफॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। फिलहाल दोस्तों यहाँ पे आप स्क्रीन पर देख सकते हैं हम आ चुके हैं सबसे पहले Paytm डॉट कॉम पे, जो कि उनका ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पे आप देखेंगे Paytm और hdfc दोनों ने एसोसिएट करके इस कार्ड को लॉन्च किया है। यहाँ पे आप देखेंगे Paytm HDFC bank select credit card इसका नाम है। अनलिमिटेड कैशबैक एवरी टाइम आप देख सकते हैं, यानी अगर आप इस कार्ड को लेते हैं तो अनलिमिटेड कैशबैक आपको हर एक ट्रांजैक्शन पे आपको देखने को मिलता है। दोस्तों कार्ड का लुक आपको कुछ इस प्रकार देखने को मिलता है। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे कार्ड का जो हाईलाइट्स है आप देख सकते हैं, up to five percent unlimited cashback आप अर्न कर सकते हैं। बेनिफिट वर्थ 75,000 का आपको बेनिफिट देखने को मिलता है। एयरपोर्ट लोन को आप एक्सेस कर सकते हैं, 2000 का गिफ्ट वाउचर भी आपको देखने को मिलता है अगर आप इस कार्ड को लेते हैं। चलिए आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे आप देखेंगे एक बड़े अक्षर में यहाँ पे get up to five percent cashback on all the way आपको देखने को मिलता है। इस कार्ड के माध्यम से दोस्तों आप बहुत सारे कैशबैक को अर्न कर सकते हैं। यहाँ पे हम सी मोर पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों आइए समझते हैं कि कैशबैक आपको कहां-कहां देखने को मिलता है, कितना परसेंट आपको देखने को मिलता है। तो यहाँ पे दोस्तों आप देखेंगे 5% आपको कैशबैक देखने को मिलता है अगर आप इस कार्ड का यूज करके Paytm मॉल में शॉपिंग करते हैं, मूवी की टिकट बुक करते हैं या ट्रैवल वगैरह से रिलेटेड आप ट्रांजैक्शन करते हैं। जैसे कि अगर आप फ्लाइट की टिकट करते हैं, अगर बस वगैरह की टिकट करते हैं, ट्रेन वगैरह की टिकट करते हैं, तो उसमें आपको 5% का कैशबैक देखने को मिलता है। साथ ही दोस्तों 2% का कैशबैक आपको देखने को मिलता है Paytm में अदर आप खर्चे करते हैं। साथ ही यहाँ पे 1% का आपको कैशबैक देखने को मिलता है किसी भी रिटेल स्पेंड में आप जाके खर्चे करते हैं तो वो आपको 1% का कैशबैक देखने को मिलता है। लेकिन इन्होंने साफ-साफ लिखा है कि वॉलेट में जो आप पैसे लोड करेंगे या फ्यूल में आप स्पेंड करेंगे वो पैसे को यहाँ पे काउंट नहीं किया जाएगा। साथ ही 5% तक का यहाँ पे और भी कई सारे जगहों पे आपको बेनिफिट मिलता है, जैसे कि शॉपिंग वगैरह में कैटेगरी में, डाइनिंग में, ट्रैवल में, होटल बुकिंग में, ये सारे कैटेगरी में दोस्तों आपको इस इस तरह का कैशबैक देखने को मिलता है। अब देखिए दोस्तों, इस कैशबैक को लेने के पीछे काफी सारे टर्म एंड कंडीशन है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे hdfc के वेबसाइट पे आ चुके हैं और यहाँ पे कैशबैक को लेने का जो टर्म एंड कंडीशन है उसको हम सबसे पहले अच्छे से समझेंगे, तब जाके आप इस कार्ड का यूज कर पाएंगे। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे इन्होंने कहा है कि फर्स्ट जनवरी 2023 से जो कैशबैक है, जो भी रिडीम्पशन है, उसमें कुछ बदलाव किए गए हैं, वो आपको देखने को मिलता है। जैसे कि दोस्तों सबसे पहला रेंटल पेमेंट यहाँ पे अगर आप करते हैं तो कोई भी कैशबैक आपको देखने को नहीं मिलता है। उसी के बाद अगर गवर्नमेंट में कोई भी स्पेंड आप करते हैं, गवर्नमेंट से रिलेटेड आप कोई भी ट्रांजेक्शन करते हैं तो उसमें भी आपको कैशबैक देखने को नहीं मिलता है। ग्रोसरी में स्पेंड करते हैं तो यहाँ पे दोस्तों आपको देखने को मिलता है मैक्सिमम एक महीने में एक हज़ार ही कैशबैक पॉइंट को आप अर्न कर सकते हैं ग्रोसरी के सेक्टर में। ट्रैवल में दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे अगर आप ट्रैवलिंग करते हैं तो पर मंथ यहाँ पे पचास हज़ार पॉइंट ही आप रिडीम कर सकते हैं। तो ये सारे इनके टर्म एंड कंडीशन है, एक जनवरी 2023 से लागू हुए हैं। आइए हम और भी चीज़ों को समझते हैं। यहाँ पे इफेक्टिवली दूसरा जो यहाँ पे आपको टर्म एंड कंडीशन जो कि एक फरवरी 2023 से लागू किया गया है, यहाँ पे आप देखेंगे overall cashback redemption will be capped at three thousand point per month, यानी एक महीने में तीन हजार ही कैशबैक पॉइंट को आप रिडीम कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सत्तर परसेंट जो आपका पॉइंट है प्लस तीस परसेंट आपका जो पॉइंट है, मिनिमम आप मान के चलते हैं कि आपने सौ परसेंट कॉइन को अर्न किया है तो यहाँ पे तीस परसेंट ही कॉइन आप रिडीम कर सकते हैं। कोई भी चीज़ आप खरीदते हैं वहाँ पे तीस परसेंट एक समय में पॉइंट को आप रिडीम कर सकते हैं। तो ये सारे इसके इफेक्टिव टर्म एंड कंडीशन है जो कि एक फरवरी और एक जनवरी से लागू किया गया है। I hope आपको ये चीज़ बिल्कुल समझना होगा, तब जाके आप कार्ड अप्लाई करेंगे। साथ ही यहाँ पे सबसे मेन और इम्पॉर्टेंट टॉपिक पे बात करें तो फ्री क्रेडिट पीरियड जो इनका है, अगर आप कार्ड से पैसे निकालते हैं तो 50 दिन का आपको इंटरेस्ट फ्री क्रेडिट पीरियड मिलता है, जिसके अंतर्गत आपको कोई इंटरेस्ट यहाँ पे नहीं देना पड़ता है। अब चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे हम बात करते हैं कि आप कार्ड को लेते हैं तो एडिशनल फीचर्स के अंदर आपको क्या-क्या देखने को मिलता है। जैसे कि यूटिलिटी का बिल पेमेंट वगैरह आप इस कार्ड के माध्यम से कर सकते हैं। जीरो कॉस्ट लाइबिलिटी आपको मिलता है। मान के चलते हैं कि अगर आपका कार्ड खो जाता है तो 24 घंटे के अंदर इनका जो भी हेल्पलाइन नंबर है उसको आप कॉल करके अपने कार्ड से होने वाले फ्रॉड से आप बच सकते हैं और कार्ड भी आपको दोबारा मिल जाता है। साथ ही फ्यूल सरचार्ज वेवर का आपको ऑप्शन देखने को मिलता है। एक परसेंट फ्यूल सरचार्ज वेवर आपको देखने को मिलता है। मैक्सिमम ट्रांजेक्शन आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पे आपको ढाई सौ रुपये पर स्टेटमेंट का साइकिल देखने को मिलता है और मिनिमम जो ट्रांजेक्शन है चार सौ रुपया आपको करना है। वेलकम बेनिफिट के अंतर्गत दोस्तों आपको Paytm फर्स्ट का मेंबरशिप देखने को मिलता है अगर आप इस कार्ड को लेते हैं और यहाँ पे आपको माइलस्टोन कंप्लीट अगर आप करते हैं, इनके बेनिफिट अगर आप लेते हैं तो यहाँ पे एक साल में बारह सौ रुपये का आप कैशबैक को अर्न कर सकते हैं। एवरी मंथ में दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे दस हज़ार रुपया एवरी मंथ यहाँ पे रखा गया है। यहाँ पे आपको ये सारे टर्म एंड कंडीशन देखने को मिलते हैं। साथ ही यहाँ पे स्पेंड बेस्ड फी वेवर आपको देखने को मिलता है। Get monthly fee waive on retail spend five thousand in a month आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। कॉन्टैक्टलेस पेमेंट भी आप कर सकते हैं इस कार्ड के माध्यम से। अगेन यहाँ पे डाइनिंग बेनिफिट भी दोस्तों आपको मिलता है अप टू ट्वेंटी परसेंट जो इनके काफ़ी सारे रेस्टोरेंट पार्टनर हैं वहाँ पे डाइनिंग बेनिफिट भी आपको देखने को मिलता है। अब दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे आपको एक कैलकुलेटर देखने को मिलता है जहाँ पे आप एडजस्ट करते हैं अपने मंथली एक्सपेंड को। तो यहाँ पे पाँच परसेंट कैशबैक वाला आप देख सकते हैं कितना पैसे आप खर्च करेंगे, दो परसेंट में कितना पैसे खर्च करेंगे, एक परसेंट में कितना पैसे खर्च करेंगे, उसके हिसाब से ईयरली दोस्तों आप कितना सेविंग कर सकते हैं और कितना आप स्पेंड करते हैं वो सारे चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हैं। अगेन यहाँ पे मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है कि फ्री एयरपोर्ट लोन आप एक्सेस, एक्सेस कर सकते हैं। Get eight complimentary domestic airport lounge visit every day, यानी दोस्तों एवरी ईयर, सॉरी यहाँ पे आठ डोमेस्टिक लोन को आप एवरी ईयर एक्सेस कर सकते हैं। काफ़ी सारे इनके पार्टनर हैं, वहाँ से आपको गिफ्ट का वाउचर देखने को यहाँ पे मिल जाता है अगर आप इस कार्ड को लेते हैं और तीन महीने में पचास हज़ार रुपये के ट्रांजेक्शन करते हैं। वेलकम बेनिफिट मैंने आपको पहले बताया है, पचहत्तर हज़ार का बेनिफिट वर्थ आपको देखने को मिलता है। साथ ही दोस्तों बात करते हैं इस कार्ड के अंदर आपको जीरो एनुअल फी रहने वाला है, वो कैसे रहने वाला है आइए हम इस चीज़ को अच्छे से समझते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आप देखेंगे कंपनी का कहना है कि अगर आप 90 डेज में पचास हज़ार रुपये स्पेंड करते हैं तो यहाँ पे जो आपका एनुअल फी एक हज़ार रुपया है वो आपको माफ़ कर दिया जाएगा। वही रिन्यूअल फी भी आपको माफ़ कर दिया जाएगा अगर आप एक साल में डेढ़ लाख रुपया खर्चे करते हैं। तो आई थिंक अगर आप क्रेडिट कार्ड का मैक्सिमम यूज़ करेंगे तो खर्चा ऑटोमेटिकली हो जाएगा और जो आपको एनुअल फी, रिन्यूअल फी आपको देना है वो ऑटोमेटिक आपका माफ कर दिया जाएगा। साथ ही वीडियो में आगे बढ़ेंगे, extra benefit to boost reward आप देखेंगे एक परसेंट का फ्यूल सरचार्ज भी आपको देखने को मिलता है। चार एड ऑन कार्ड आप बनवा सकते हैं। Free lost card liability cover worth पाँच लाख का आपको देखने को मिलता है। सो आई होप हमने इस कार्ड के बारे में कंप्लीट आपको जानकारी दे दी है। अब बात करते हैं कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स का रिक्वायरमेंट है अगर आप इस कार्ड को अप्लाई करते हैं। तो सबसे पहले देखिए दोस्तों, अगर चाहे तो आप जॉब करते हैं, चाहे तो आपका बिजनेस है, चाहे तो आप प्रोफेशनली कुछ काम वगैरह करते हैं, आपके पास आधार कार्ड और पैन कार्ड मैंडेटरी है, तब जाके आप इस कार्ड को अप्लाई करेंगे। एक बैंक अकाउंट आपके पास होना चाहिए, तब जाके आप इस कार्ड को अप्लाई करेंगे। अब देखिए बात करते हैं, अगर आप जॉब करते हैं तो आपके पास सैलरी स्लिप या फिर बैंक का स्टेटमेंट होना चाहिए, तब जाके आप कार्ड को अप्लाई करेंगे।
बिजनेस वगैरह करते हैं तो आपके पास आईटीआर फाइल वगैरह होने चाहिए। या बहुत बार ऐसा भी होता है मेरे पास तो कुछ भी नहीं है, अभी रिसेंट में ना ही मैं जॉब कर रहा हूँ ना मेरे पास बिजनेस है, लेकिन दोस्तों मैंने हाल ही में एसबीआई का सिंपली क्लिक क्रेडिट कार्ड को बनवाया है, मेरा तो बन गया। फिर बाद में मैंने Paytm का भी बनवाया है, बन गया है। तो बहुत सारे लोगों का बन भी जाता है, तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। चलिए हम बात करते हैं कि कैसे आप इस कार्ड को अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आप इस कार्ड को दो तरीके से अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले आप hdfc बैंक के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके यहाँ पे आप देखेंगे, आप इस वेबसाइट पे आएंगे तो नीचे आप दोस्तों आपको अप्लाई नाउ का एक बटन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देखेंगे आपके सामने सारा डिटेल शो होगा और आपको डिटेल को फिल करना होगा। यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे पेज ओपन हो चुका है। जैसे कि आपका मोबाइल नंबर, यहाँ पे पैन कार्ड को आप चूज करेंगे, पैन कार्ड का नंबर को डालेंगे, इंटर कोड यहाँ पे आप डाल देंगे। उसके बाद दोस्तों नीचे आएंगे, यहाँ पे आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना होगा। उसके बाद आपको आगे फर्दर प्रोसीड करना होगा। उसके बाद आप अपने घर पे बैठ के मोबाइल फ़ोन से कार्ड को अप्लाई करेंगे। केवाईसी करना मैंडेटरी है, तभी जाके आप इस कार्ड को अप्लाई करेंगे। तो पहला तो ये तरीका हो गया, लिंक इसका मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, वहां पे जाके आप इस कार्ड को अप्लाई कर सकते हैं। अब चलिए दूसरे तरीके की बात करते हैं। तो सबसे पहले आपके पास Paytm का एक एप्लीकेशन होना चाहिए जो कि रजिस्टर होना चाहिए, वहां से भी आप इस कार्ड को अप्लाई कर सकते हैं। तो सिंपली आपको एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे लोन एंड क्रेडिट कार्ड के सेक्शन में आना है। यहाँ पे आपको क्रेडिट कार्ड का एक बटन मिलेगा, सिंपली आप यहाँ पे क्लिक करके अपने डिटेल वगैरह फिल करके केवाईसी कंप्लीट करके कार्ड को अप्लाई कर सकते हैं। सो आई होप दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको कंप्लीट जानकारी दी है, चाहे तो कार्ड से रिलेटेड, चाहे कार्ड का फीचर, कौन कौन से डॉक्यूमेंट का रिक्वायरमेंट है, कैसे कार्ड को अप्लाई करना है। अगर आपको वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दीजिएगा और चैनल पे आप नए हैं तो मेक श्योर नीचे आपको रेड कलर का बटन दिखेगा, उस पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। फिलहाल दोस्तों मैं अपने चैनल पे फाइनेंस से रिलेटेड कंटेंट अपलोड करता हूं जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होता है। और यहां पे आप मेरे इंस्टाग्राम का आईडी देख सकते हैं, अगर आपको मेरे को फॉलो करना है या मेरे से बातचीत करनी है, कुछ भी चीज़ों को पूछना है तो यहाँ पे इंस्टाग्राम का जो भी लिंक है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दिया है, जाके आप मुझे फॉलो कर लीजिएगा और जो भी क्वेरीज है आप मेरे से पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।